नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने चैनल Fantasy Win Prediction में। तो दोस्तों मैं जो मैच कवर करने वाले हैं एमिरेट्स टी ट्वेंटी का चौथा मैच है जो कि दोस्तों में खेला जाएगा। S H A versus D U B teams के बीच डिप्लांस करेंगे इस वीडियो में फुल स्टेप इन्फो। दोनों टीमों के एक एक प्लेयर के stats according to batting order से आपको बता दूंगा। इस मैच का टीम कॉम्बिनेशन क्या रहने वाला है हमारा, वो भी आपको इस वीडियो से मिलने वाला है। दोस्तों वीडियो लाइक करके आपने शुरुआत करना, आपका एक लाइक हमें अत्युत्साहित करता है कार्य करने के लिए। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाले मैचेस की वीडियो आपको टाइम पर मिलती रहे। दोस्तों जो हमारा फाइनल अपडेट आपको मिलेगा, जो हमारी फाइनल टीम मिलेगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, तो आपने जल्दी से आके हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ लिंक पर क्लिक करके तुरंत आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों कभी कभार लिंक वर्क ना करें तो आप डायरेक्टली टेलीग्राम पर सर्च करके भी चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पर जाकर सर्च करें at the rate real F W P, आपको Fantasy Win Prediction का चैनल दिखेगा। उन्नीस हज़ार चार सौ के आसपास सब्सक्राइबर का चैनल होगा, वही हमारा एकमात्र रियल चैनल है और उसी चैनल को आपने ज्वाइन करना। दोस्तों बात कर लेते हैं मैच की, तो मैच अब से कुछ देर बाद शाम में टेन थर्टी पी एम से स्टार्ट होगा और दोस्तों मैच होने वाला है आई सी आई सी अकेडमी दुबई के अंदर मैच खेला जाएगा। यदि बात करें दोस्तों मैं विकेट की, तो यहाँ का विकेट ओवरऑल से बैलेंस रहता है। यदि हम स्कोरिंग की बात करें दोस्तों, यहाँ का एवरेज स्कोर एक सौ तीस से एक सौ पचास के बीच रहा है अब तक। पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पे एस एच ए टीम्स की, तो इस टीम ने अब तक इस टूर्नामेंट में एक मैच खेला है, जो कि पहला मैच अपना हार के आ रहे हैं। इनकी तरफ से आपको ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे अब्दुल शकूर और उनके साथ ओपन करने आएंगे खालिद साहब। बात करें दोस्तों शकूर की, राइट हैंड बैट्समैन है, प्लस कीपिंग करेंगे तो वहाँ से भी कुछ पॉइंट देंगे। लास्ट मैच में सिर्फ नौ रन करके आउट हो गए थे। इस सीरीज से पहले जो आखिरी के पांच टी ट्वेंटी मैच खेलते हैं वहाँ पर इसने एक सौ चौरानवे रन किए थे। काफ़ी अच्छे बल्लेबाज हैं, अटैकिंग क्रिकेट खेलते हैं, मस्ट पिक आपकी टीम में रहेंगे। इवन आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। इनके साथ ओपन करने आएंगे Khalid Shah, left hand batsman, ठीक ठाक बल्लेबाज हैं। लास्ट गेम में तेईस रन का स्कोर किया। इस सीरीज से पहले तीन गेम के अंदर अंठावन रन किए थे। ठीक ठाक बैटिंग करते हैं और मतलब एक तरह से टेक्निकल बैट्समैन है, थोड़ा सा रुक के जरूर खेलते हैं, लेकिन एक बार टिक जाते हैं तो फिर अपने अच्छे शॉट्स खेलते हैं। तो खालिद शाह को भी आप ट्राई कर सकते हो, एक अच्छी पिक रहेगी। लेकिन यदि आप इन दोनों में से किसी एक को लेना चाहते हो तो अब्दुल शकूर ज़्यादा टैलेंटेड है, आप इन्हीं के साथ जाएँ तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। भले ही लास्ट मैच में खालिद शाह ने अच्छा स्कोर करा हुआ है। फयाज अहमद वन डाउन बैटिंग करते हुए देखेंगे, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, कैप्टनसी भी टीम कर रहे हैं। लास्ट गेम में आठ रन करके थोड़ा जल्दी आउट हो गए थे। इस सीरीज से पहले दस गेम के अंदर तीन सौ छियालीस रन किए थे। काफ़ी अच्छे बल्लेबाज हैं, बैटिंग सेक्शन से आप उनके साथ जरूर जा सकते हो, कभी भी तगड़ा स्कोर कर सकते हैं। टू डाउन बैटिंग करते हुए देखेंगे C P Rizwan, right hand batsman, leg spin leg break bowling भी करते हैं। लास्ट गेम में एक ही ओवर डाला था, विकेटलेस रहे, सिर्फ सात रन करके आउट हो गए। हालांकि दोस्तों यूए की इंटरनेशनल टीम से भी खेलते हैं। अभी रिसेंट में यूए की जो वनडे मैच चल रहे थे वहाँ पर भी खेल रहे थे लगातार मिडल ऑर्डर पे, तो रिसेंट में क्रिकेट खेल भी रहे हैं। लास्ट बारह टी ट्वेंटी मैच के अंदर दो सौ अट्ठाईस रन उन्होंने किया हुआ है, तैंतीस की ओर से नौ विकेट है। बॉलिंग ज़्यादा नहीं करते हैं, बीच में एक आध दो ओवर डालते हैं, अदरवाइज बॉलिंग ज़्यादा नहीं करते, सिर्फ बैटिंग से पॉइंट देंगे। लेकिन टेक्निकल बैट्समैन है, यदि बैटिंग आ जाती है एक बार टिक जाते हैं फिर लंबा स्कोर करते हैं, बहुत ज़्यादा अटैकिंग नहीं खेलते हैं, लेकिन एक अच्छी पिक रहेगी। आप ऑलराउंडर सेक्शन से अपनी टीम एज प्लेयर जरूर रखें। कैप्टन वाइस कैप्टन स्मॉल लीग में मत बनाइएगा, कैप्टन वाइस कैप्टन यदि आप सोच रहे हैं तो सिर्फ जीएल के अंदर ही अपने इन्हें सीवीसी बनाना है, क्योंकि कभी कभार बॉलिंग से भी अच्छा विकेट ले जाते हैं और बैट्समैन तो काफ़ी कमाल के हैं, कभी भी अच्छा स्कोर कर सकते हैं। बासिल अहमद की बात करें, right hand batsman off break bowling करते हैं। लास्ट गेम में दो ओवर डाले, विकेटलेस रहे, सत्रह रन का योगदान दिया। बैटिंग थोड़ा नीचे रहता है तो बैट फर्स्ट में ट्राई, ट्राई करिएगा। हालांकि दोस्तों आप बैट सेकंड में भी ले सकते हो, लेकिन बॉलिंग पूरा चार ओवर नहीं करेंगे, दो तीन ओवर ही आपको बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। इस सीरीज से पहले सोलह टी ट्वेंटी मैच के अंदर एक सौ सत्तावन रन थे, तेरह की ओर से और सात विकेट इनके नाम है। आमिर हमजा की बात करें, right hand batsman medium pace bowler, batting order काफ़ी नीचे है, लास्ट गेम में भी तीन ही रन कर पाए, बॉलिंग दो ओवर की मिली हुई थी तो बॉलिंग भी इनको पूरा नहीं मिलता है। दो सौ सात गेम में सिर्फ एक सौ छः विकेट हैं ओवरऑल इनकी कैरियर में, रन पाँच हज़ार के करीब है, लेकिन दोस्तों दो सौ सात मैचेस भी हैं, आप ये भी देखिए, तो उतने कुछ खास पिक है नहीं क्योंकि टॉप ऑर्डर पर इनके बल्लेबाज अच्छे हैं तो उनका बैटिंग ऑर्डर नीचे रहेगा और जब इतना नीचे बैटिंग करने आते हैं तो स्कोरिंग करने के भी चांसेस कम हो जाते हैं। हसन ईसा के लिए टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं, लेकिन टॉप ऑर्डर में कोई जगह ही नहीं इनको बैटिंग करने के लिए, तो इसलिए इनको नीचे खिलाया गया। लास्ट गेम में दो रन का स्कोर किया। इस सीरीज से पहले तीन गेम के अंदर एक सौ छत्तीस रन बनाए थे, लेकिन वो काफ़ी लोकल लेवल का यूएई का टी ट्वेंटी मैच था, तो सिर्फ ग्रैंड लीग के अंदर इनको ट्राई करें। Ayan Khan left orthodox last game में तीन ओवर डाले, विकेट लेस रहे, लेकिन बत्तीस रन का योगदान बैटिंग से दिया। हालांकि बैटिंग के लिए उतना नहीं जाने जाते हैं, लेकिन अब नीचे आते हैं तो थोड़ा बहुत बल्ला तो आज की डेट में सारे जितने भी बॉलर्स हैं थोड़ा बहुत बल्ला तो सब घुमा लेते हैं, तो वैसे ही कुछ है। लास्ट गेम में बत्तीस रन जरूर किए, लेकिन, लेकिन हर बार इनसे बैटिंग से उम्मीद नहीं करेगा, बॉलिंग आपको जरूर तीन ओवर के आसपास करते हुए दिखने वाले हैं। नीचे दिखेंगे दोस्तों दानिश कुरैशी, उनके साथ जहूर खान और यहाँ से मोहम्मद जाहिद, दोनों ही बहुत कमाल के बॉलर हैं। स्पेशली दोस्तों जहूर खान है यूएई के इंटरनेशनल टीम के मेन विकेट टेकिंग बॉलर हैं। डेथ ओवर्स में यूएई के लिए डेथ ओवर्स में बॉलिंग करते हैं, यहाँ भी डेथ में बॉलिंग करते हुए नजर आए। लास्ट गेम में भी दो विकेट निकालते हैं, पावर प्ले में शुरू में दो ओवर डालेंगे और चौबीस रन बैटिंग भी कर देते हैं। हालांकि दोस्तों ये अब इनका डोमेस्टिक क्रिकेट है तो यहाँ बैटिंग कर लेते हैं, लेकिन बैटिंग के लिए नहीं जाने जाते जहूर खान, सिर्फ बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं और कमाल के बॉलर हैं। यूएई के पेस बॉलर्स में सबसे बेहतरीन बॉलर्स में से एक जहूर खान है, कैप्टनसी के बढ़िया ऑप्शन आएंगे। बत्तीस टी ट्वेंटी मैच के अंदर इनके नाम चालीस विकेट है, लास्ट गेम में भी चार ओवर डाल के दो विकेट निकाले, मस्ट पिक है। Danish Qureshi right medium pace bowling करते हैं। इस सीरीज से पहले जो दो गेम खेलते हैं वहाँ पे तीन विकेट थे, लास्ट गेम में चार ओवर पूरे कराए, विकेटलेस रहे। और दोस्तों दानिश कुरैशी का मेन क्या है कि शुरू में नई बॉल से पावर प्ले में बॉलिंग करते हैं दानिश कुरैशी जहूर खान, लेकिन जहीर खान दानिश कुरैशी एक स्विंग बॉलर है, यदि विकेट से कुछ मदद होगा तो शुरुआत में जरूर अच्छा खासा उन्हें स्विंग मिलेगा, लेकिन उतना ज़्यादा विकेट टेकिंग नहीं रहते शुरुआत में यदि विकेट से कोई मदद नहीं है। आप समझ सकते हो जैसे दीपक चाहर यदि विकेट से मदद है तो बहुत ज़्यादा घातक होते हैं, जैसे दीपक चाहर हैं, और यदि विकेट से मदद नहीं है तो एकदम साधारण बॉलिंग करते हैं। तो वैसे कुछ दानिश कुरैशी का रहता है, हाँ अच्छे बॉलर, बस विकेट से थोड़ा सा मदद होना चाहिए। अब देखते हैं कैसा विकेट यूज होता है। और दूसरी बड़ी बात दोस्तों, यदि बॉल फर्स्ट होगा तो दानिश कुरैशी को रख लीजिएगा, क्योंकि फिर डेथ में भी बॉलिंग करेंगे, जहूर खान को असिस्ट करेंगे, तो ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। मोहम्मद जाहिद भी कभी कभार डेथ में आ जाते हैं, क्योंकि इन तीन में से जहूर खान का तो डेथ में बॉलिंग करना कंफर्म है। मोहम्मद जाहिद दानिश कुरैशी में से कोई एक आएगा, लेकिन शुरुआत में दानिश कुरैशी जहूर खान ही कंफर्म बॉलिंग करेंगे। तो जाहिद ने भी लास्ट गेम में चार ओवर डाल के दो विकेट निकालते, तो इन दोनों को जरूर रख लीजिएगा। बेंच में कुछ प्लेयर हैं, ये लोग शायद ना खेलें, यदि इनमें से कोई भी खेलेगा तो मैं स्टेट्स टेलीग्राम पे दे दूंगा। तो दोस्तों आपके सामने परफॉर्मेंस है एस एच ए का, expected playing eleven with batting order लगभग आपको देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों इस मैच की जो हमारी दूसरी टीम रहने वाली है यहाँ पे डी यू बी दुबई की, हम इसकी बात कर लेते हैं। इन्होंने ये भी पहला मैच अपना हार के आ रहे हैं, लेकिन दोस्तों उससे पहले बता दूं मैच का final update final team Telegram पे मिलेगा। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट कमेंट में लिंक है, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। दोस्तों दुबई की तरफ से आप ओपनिंग करते हुए देखेंगे रौनक पनोली, इनके साथ ओपन करने आएंगे श्रेयस सेठी। बात करें दोस्तों पनोली की, राइट हैंड बैट्समैन है और लास्ट गेम में जीरो पे गए थे, लेकिन इस सीरीज से पहले तीन टी ट्वेंटी मैच जिन्होंने लास्ट के खेले थे वहाँ पे एक सौ इक्यासी रन बनाए थे।
और दो ओवर बॉलिंग भी करी हुई थी। तो बॉलिंग ज़्यादा नहीं करते हैं, सिर्फ बैटिंग से पॉइंट देते हैं, लेकिन कमाल के बल्लेबाज हैं, बहुत ताबड़तोड़ चौके छक्के मारते हैं। भले ही लास्ट गेम में जीरो पे गए, सिलेक्शन भी कम हो गया होगा, लेकिन फिर से मैं सजेस्ट करूँगा रौनक पनोली को एक बार जरूर लें। अच्छे बल्लेबाज हैं, अच्छे लेवल पर क्रिकेट खेलते हैं और काफ़ी टैलेंटेड हैं, अपनी टीम में एज ए प्लेयर जरूर रखें। बात करें दोस्तों स्टेट से थी कि ग्रैंड लीग के अंदर ट्राई करिएगा, लास्ट गेम में पाँच रन का स्कोर किया, ऊपर जरूर खेलते हैं, लेकिन ओवरऑल मुझे एवरेज लगे क्योंकि इतने अच्छे लेवल पर उतना अभी तक कुछ प्रूफ किया नहीं है। वन राउंड बैटिंग करने आए थे Ramesh Shahzad, right hand batsman, last ग्यारह टी ट्वेंटी मैच के अंदर दो सौ बावन रन थे अट्ठाईस की वजह से। लास्ट गेम में तीस रन का स्कोर किया वही अट्ठाईस के आसपास, और ग्यारह मैच में तेरह और बॉलिंग भी करी हुई, मतलब एक आध ओवर कभी भी बॉलिंग डाल सकते हैं, लेकिन बॉलिंग ज़्यादा नहीं कराते हैं। ठीक ठाक सी चॉइस है, आप अपनी टीम में एज प्लेयर ले सकते हो, बीस पच्चीस रन कभी भी कर सकते हैं। पुनिया मेहरा का इस सीरीज से पहले एक सौ तीस गेम के अंदर साढ़े चार हज़ार करीबन इकतालीस का एवरेज था। लास्ट गेम में इकतीस रन का स्कोर किया, इनको भी पिक कर सकते हो। इन दोनों में किसी एक को आप लेना चाहें तो शहजाद काफ़ी टाइम से मतलब अच्छे लेवल पर ज़्यादा क्रिकेट खेले हैं, पुनिया मेहरा थोड़ा लोकल लेवल पर खेले हैं। हालांकि पुनिया मेहरा जो है यूएई के लिए अंडर नाइनटीन क्रिकेट भी कुछ समय पहले खेल चुके हैं। तो दोनों में से किसी एक को ले लीजिएगा, दोनों ही ठीक ठाक हैं। अमार बदान में कुछ खास है नहीं, लास्ट गेम में घेरा घेरा किया, आप आसानी से छोड़ सकते हो। समीम अली ने दो ही ओवर डाले थे तो मैं उतना सजेस्ट नहीं करूँगा, बैटिंग ऑर्डर भी नीचे रहता है। हालांकि विकेट काफ़ी अच्छी है, तीन गेम में छः विकेट, लेकिन दो ही ओवर मिला था इसलिए थोड़ा रिस्की पिक हो जाते हैं। फारूक मोहम्मद लेग स्पिनर है, लास्ट गेम में चार ओवर डाल के एक विकेट निकाला। इस सीरीज से पहले जो उन्होंने आखिरी मैच खेला था वहाँ पर भी चार ओवर डाल के विकेट निकाला हुआ था। तो चार ओवर पूरे डालते हैं तो फारूक मोहम्मद को भी ले लीजिएगा, क्योंकि यदि कोई बॉलर लगातार चार चार ओवर करा रहा है तो जरूर नहीं हर मैच में एक ही विकेट मिले, किसी मैच में दो तीन विकेट भी लेके जा सकता है। नीचे देखें दोस्तों हर्ष बोवाले राइट आर्म मीडियम है, लास्ट गेम में चार ओवर डाल के तीन विकेट निकाले, हालांकि पिटाई बहुत ज़्यादा हुआ था। तो अपनी टीम में जब प्लेयर ही रखिए, कैप्टन वाइस कैप्टन मत बनाइएगा क्योंकि इनका ओवरऑल स्टेट्स तो मिला नहीं है। लास्ट मैच के बेस पे हम सिर्फ अपनी टीम में एज अ प्लेयर ही रख सकते हैं, लास्ट मैच के बेस पे हम किसी को कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं जज कर सकते। नीचे देखें दोस्तों सूर्य सती दो ही ओवर डालते रिस्की चॉइस रहेगी, आप छोड़ सकते हो। अंकुश सांगवान लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स है, ये बॉलर स्पेशली मुझे बहुत पसंद है, भले ही लास्ट गेम में चार ओवर पूरे डाले विकेटलेस गया, लेकिन बंदे ने चार ओवर किए थे। इस तरीके से पहले जो चार दो मैच में आठ ओवर डालते हैं वहाँ भी दो विकेट मिला था। तो जब भी खेलते हैं चार ओवर पूरे डालते हैं, तो चार ओवर लगातार डाल रहे हैं। शुरू में पावर प्ले में स्पिनर होने के बावजूद भी बॉलिंग इनसे कैप्टन करवाते हैं, इतना कॉन्फिडेंस इनको ऊपर रहते हैं। अच्छे बॉलर हैं, इसलिए एक बार फिर से अपनी टीम में आप रख सकते हो। Harsh state left orthodox last game में चार ओवर डाल के एक विकेट निकाला, इनको भी आप पिक कर सकते हो, काफ़ी अच्छे बॉलर भी माने जाते हैं। बेंच में कुछ प्लेयर हैं लोग शायद ना खेलने, दिन में कोई भी प्लेयर खेला तो स्टेट टेलीग्राम पे मिल जाएंगे। तो दोस्तों आपके सामने परफॉर्मेंस है डीयूबी का, expected playing eleven with batting order लगभग आपको देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों इस मैच का हमारा टीम क्या है, चलिए हम टीम देख लेते हैं। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं मैच का final update final team Telegram पे दिया जाएगा। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट कमेंट में लिंक है, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो दोस्तों इस मैच का टीम क्या है, चलिए टीम देखते हैं। दोस्तों बात करें विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो इसमें अब्दुल शकूर के साथ जा रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन दोस्तों मैंने रमेश शहजाद, रौनक पलोली और ऐसे फयाज अहमद को पिक किया हुआ। ऑलराउंडर सेक्शन से सीपी रिजवान और ऐसे फारूक मोमंड है। बॉलिंग सेक्शन दोस्तों मैंने जहूर खान, दानिश कुरैशी, अंकुश सांगवान और ऐसे एच बो, बोवाडे और ऐसे मैंने मोहम्मद जाहिद को अपनी टीम में रखा हुआ है। कैप्टन दोस्तों मैंने अब्दुल शकूर को ऐसे किया हुआ है। वाइस कैप्टन दोस्तों ऐसे जहूर खान है। और दोस्तों यदि पहले बॉलिंग आती है यहाँ पे एस एच ए की, तो हो सकता है मैं जहूर खान को कैप्टन कर दूँ, वाइस कैप्टन हम शकूर को कर लें। और यदि बैट फर्स्ट होगा एस एच ए का तो फिर जहूर खान, जहूर खान वाइस कैप्टन रहेंगे और शकूर कैप्टन करेंगे, क्योंकि शकूर दोस्तों काफ़ी टैलेंटेड बैट्समैन है। भले ही लास्ट गेम में उतना बड़ा स्कोर नहीं कर पाए, लेकिन इनके साथ ये भी रहेगा कि विकेट कीपिंग से भी हमारा हमको पॉइंट देते हुए कुछ ना कुछ नजर आएंगे।
कैचिंग स्टंपिंग भी कुछ मिलेंगी क्योंकि विकेट कीपिंग भी यही करते हैं प्लस बैटिंग से, तो इसलिए मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन रखा हुआ। जहूर खान तो कमाल के बॉलर हैं तो उनको तो बना ही सकते हैं। इसके अलावा ग्रैंड लीग पे जो आप सी भी बना सकते हो, क्योंकि दोस्तों इस, इस मैच में कोई भी ऐसा प्लेयर नहीं है जो कि टॉप ऑर्डर पर बैटिंग करता हो प्लस आपको चार ओवर की बॉलिंग करके देने वाला हो प्लस टॉप ऑर्डर बैटिंग करने वाला हो। आपको यहाँ पे किसी प्योर बैट्समैन को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना होगा फिर प्योर बॉलर को बनाना होगा, तो थोड़ा सा रिस्की रहेगा कैप्टन वाइस कैप्टन के बेस पे। तो मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन मैंने आपको बता दिए, अपने हिसाब से आप जो ट्राई कर सकते हो बहुत सारे ऑप्शन है। आप यहाँ से बॉलिंग प्योर बॉलर में ट्राई करना चाहे तो मोमेंट चार ओवर बॉलिंग करके देंगे। इसके अलावा जाहिद को बॉल फर्स्ट में ट्राई कर सकते हो, यहाँ से बोबाबे, बोबाडे सेफ ऑप्शन इनको ट्राई कर सकते हो। और जिसको ग्रैंड लीग पे रिस्क लेना है तो बलेनो ग्रैंड लीग पे बना सकते हो, काफ़ी टैलेंटेड बैट्समैन है। तो कुछ जीएल के सी बी सी थे, बाकी अभी के लिए तो यही टीम है। अभी के लिए मैं इसी टीम से कॉन्टेस्ट ज्वाइन करूँगा, लेकिन फाइनल टीम नहीं है। आफ्टर टॉस इसमें थोड़ा बहुत अपडेट भी हो सकता है, तो जो भी इस मैच का फाइनल टीम होगा आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे मिलेगा, लिंक दिया हुआ है इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट पे भी किया हुआ, लिंक पे क्लिक करके तुरंत टेलीग्राम से जुड़ जाएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो वॉच करने के लिए दिल से धन्यवाद।